Good morning dear students students हम आ, आ, जो आज का टॉपिक हमारा है वो है कॉमन मल्टीपल्स जो कि हम पिछले कुछ वीडियोस में जो मैं आपको लेसन पढ़ा रही हूँ be my multiple I will be your factor तो उसी का हमने जो अपने लास्ट भी वीडियो में टॉपिक पढ़ा था कॉमन मल्टीपल्स उसी का आज हम वो हमने दो नंबर्स दो डिजिट्स लेके हमने उसके कॉमन मल्टीपल्स निकालेंगे थे। आज हम तीन डिजिट्स का निकालेंगे फोर फाइव और सिक्स तो हमने फोर के यहाँ पर कुछ मल्टीपल्स निकाले हैं। कौन कौन से हैं? फोर वन ज़ा फोर फोर टू ज़ा एट फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व फोर फोर ज़ा सिक्सटीन फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट फोर एट ज़ा थर्टी टू फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स फोर टेन ज़ा फोर्टी फोर इलेवन ज़ा फोर्टी फोर फोर ट्वेल्व ज़ा फोर्टी एट फोर थर्टीन ज़ा फिफ्टी टू फोर फोर्टीन ज़ा फिफ्टी सिक्स फोर फिफ्टीन ज़ा सिक्सटी। ठीक है? ऐसे हमने फाइव के यहाँ पर लिए हैं। तो फाइव का लिया हमने फाइव वन ज़ा फाइव फाइव टू ज़ा टेन फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव फाइव फोर ज़ा thirty five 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 six ज़ा फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव सिक्स ज़ा थर्टी फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव फाइव एट ज़ा फोर्टी फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव फाइव टेन ज़ा फिफ्टी फाइव इलेवन ज़ा फिफ्टी फाइव और फाइव ट्वेल्व ज़ा सिक्सटी। ऐसे ही सिक्स के भी हमने सिक्स का टेबल लिखा, हमने सिक्स के multiples लिए हैं, सिक्स वन ज़ा सिक्स सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, फाइव ज़ा थर्टी, सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, सेवन ज़ा फोर्टी टू, एट ज़ा फोर्टी एट, नाइन ज़ा फिफ्टी फोर और टेन ज़ा सिक्सटी। अब हम यहाँ पर कुछ multiples, कॉमन multiples देखेंगे जो कि हमें फोर और सिक्स के बीच में हैं। तो हमने, मैंने कुछ multiples लिखेंगे, लिखे हैं, जैसे ट्वेल्व है, ट्वेंटी फोर है, थर्टी सिक्स है, ट्वेल्व है दोनों में, ट्वेंटी फोर, फोर और सिक्स दोनों में है, थर्टी सिक्स, फोर और सिक्स दोनों में है। फिर आ गया फोर्टी फोर, फोर्टी फोर नहीं फोर्टी एट है, फिर फोर्टी एट दोनों में है, फोर्टी एट, फिर सिक्सटी, सिक्सटी भी दोनों में है। ठीक है बच्चों, तो ऐसे अब फोर और फाइव का देखेंगे। फोर और फाइव का ट्वेंटी है, हाँ भाई ट्वेंटी है, फोर्टी है, फोर्टी भी है, सिक्सटी है, हाँ सिक्सटी भी है। ठीक है, अच्छा हमने अब यहाँ पर फाइव और सिक्स का देखा, थर्टी है, थर्टी है, सिक्सटी है, सिक्सटी है।
ठीक है, अब ऐसा कौन सा कॉमन मल्टीपल है इन तीनों में जो कॉमन है, जो कि हम इस सेंटर में लिखेंगे। अब देखें, अब अगर हम देखेंगे फोर और फाइव का common multiple twenty forty sixty, ठीक है, फोर और सिक्स का twelve twenty four thirty six forty eight sixty, five और सिक्स का थर्टी और सिक्सटी। तो अब इन तीनों में जो कॉमन एक मल्टीपल है वो है सिक्सटी, ठीक है, वो इन तीनों में मिल रहा है, तो वो तीनों का हम लिखेंगे इस सेंटर में जो ये ग्रीन कलर किया है, तो इसमें हम ये लिखेंगे सिक्सटी। ठीक है बच्चों, तो ये हमें एक कॉमन मल्टीपल मिला जो कि फोर में भी है, फाइव में भी है और सिक्स में भी है। अब हम ये क्वेश्चंस देखेंगे क्या है। अब पहला क्वेश्चन है हमें, what common multiples of five and six did you write in the blue part. तो जो कॉमन मल्टीपल हमने ब्लू पार्ट में लिखे वो है थर्टी और सिक्सटी, तो हम इसमें लिखेंगे आंसर थर्टी और सिक्सटी। अब दूसरा है, what common multiples of four and six are written in the orange part. तो फोर और सिक्स में ऑरेंज पार्ट में कौन से हमने कॉमन multiples लिखे, फोर और सिक्स के वो लिखे हमने, आंसर लिखेंगे twelve, twenty four, thirty six, forty eight और सिक्सटी। ठीक है बच्चों, अब in which coloured part did you write the common multiples of four, six and five. भाई हमने common multiple four, six and five किस किस इसमें लिखा, कलर्ड पार्ट में लिखा ऑरेंज में, तो सॉरी ग्रीन में, तो हम लिखेंगे ग्रीन पार्ट, आंसर लिखेंगे ग्रीन पार्ट। ठीक है, ग्रीन पार्ट, यह है इसका आंसर। आज what is the smallest common multiple of four, six और फाइव। भाई अब आप बताइए हमें स्मॉलेस्ट फोर, सिक्स और फाइव का स्मॉलेस्ट कॉमन मल्टीपल क्या है। क्या है स्मॉलेस्ट कॉमन मल्टीपल? सिक्सटी, क्योंकि इससे पहले भी कोई नहीं है, इसके बाद और हो सकते हैं लेकिन इससे पहले कोई भी नहीं है, तो इसलिए हम कौन सा लिखेंगे sixty. Sixty is the smallest part, तो हम आंसर लिखेंगे यहाँ पर सिक्सटी। ठीक है बच्चों, तो ये है आज का क्वेश्चन। तो आगे वाले में हम फैक्टर्स देखेंगे, आप फैक्टर्स कैसे किए जाते हैं। ठीक है बच्चों, तो इसका रिवीजन करना। Okay, bye, take care, stay safe, stay home.